Please subscribe my channel, like and share the video. Thank you.
एक वक्त की बात है कि जंगल के पक्षी सब मिलकर खेल रहे थे। बाहर का मौसम था, इसलिए सब कुछ नया नया लग रहा था। पक्षियों को खुलकर हवा में सांस लेने का मौका मिला था। वो सब हवा में उड़ रहे थे और एक दूसरे के साथ खेल रहे थे। कभी एक दूसरे को पकड़ते तो कभी छुपन छुपाई खेलने लगते, क्योंकि असल में तो वो मौसम एंजॉय कर रहे थे। जंगल में बहुत सारे नए पौधे निकले थे और दरख्तों पर भी नई कोंपलें फूट रही थीं। यहाँ तो ये कहना बेहतर होगा कि दरख्त भी पक्षियों के साथ झूम रहे थे।
ओए तोते, चलो मुझे पकड़ो, जरा पता तो चले कितना दम है तुम में।
अबे सब्र तो कर, ये देख मैं आया तुझे पकड़ने। ये <laughs> वो सब इसी तरह मिलकर खेल रहे थे, मगर वो ये नहीं जानते थे कि इसी जंगल में इंसानों ने घात लगाई हुई है पक्षियों को पकड़ने के लिए। चीनू चिड़िया खेलते खेलते पिंजरे के बिल्कुल नीचे आ गई और अचानक से वो पिंजरा उसके ऊपर गिर गया और वो कैद हो गई। अरे नहीं, ये क्या हो गया दोस्तों? मुझे बचाओ, बचाओ मुझे, मैं यहाँ कैद हो चुकी हूँ। इंसानों ने यहाँ जाल बिछा रखा था हमारे लिए, मगर हम में से किसी को पता नहीं चला। मेरी मदद करो दोस्तों, प्लीज़, मुझे घुटन हो रही है। सब पक्षी उसकी आवाज़ सुनकर वहाँ आ जाते हैं और उसे देखकर परेशान हो जाते हैं, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ था कि कोई पक्षी इस तरह से कैद कर लिया गया हो। चीनू के पास पहुंचकर पहले तो वो एक दूसरे की शक्ल देखने लग जाते हैं, मगर फिर कबूतर हिम्मत जताकर बोलता है,
चीनू बहन, तुम घबराओ नहीं, हम इसका कोई ना कोई हल निकाल लेंगे, परेशान मत हो। अरे जो भी करना है जल्दी करो, अगर तो इंसानों ने ये पिंजरा यहाँ रखा है तो वो अभी आते ही होंगे। उनके आने से पहले चीनू चिड़िया को बाहर निकालना होगा, वरना वो लोग उसे यहाँ से ले जाएंगे और फिर हम उसको कभी नहीं देख पाएंगे। जल्दी करो। कौवा बिल्कुल ठीक कह रहा है, जल्दी कुछ सोचो सोचो सोचो। मुझे एक तरकीब आ रही है, मेरी बात गौर से सुनो। हमें सबसे पहले इस पिंजरे को उठाकर यहाँ से लेके जाना होगा, क्योंकि अगर इंसान आ गए तो हम सबको ही ले जाएंगे यहाँ से।
लेकिन ये पिंजरा तो बहुत भारी है, इसको उठाना बहुत मुश्किल होगा।
अरे मुश्किल ज़रूर है, परंतु नामुमकिन तो नहीं ना। चलो दोस्तों, हम सबको मिलके ही ये सब करना होगा। हिम्मत करो, शाबाश।
फिर वो सब पक्षी मिलकर इस पिंजरे को उठाते हैं और उसे लेकर बहुत दूर चले जाते हैं। वहाँ जाकर वो फिर से तरकीबें लगाने लगते हैं कि अब इस पिंजरे को खोलें कैसे। बहुत कोशिशों के बाद भी वो पक्षी पिंजरे को खोल नहीं पाते। आखिर थक कर बैठ जाते हैं।
चलो दोस्तों, बहुत हो गई कोशिश। खाने के बगैर तो किसी में भी हिम्मत नहीं रहती काम करने की। अब ऐसा करते हैं, पहले कुछ खा लेते हैं।
फिर तोता और उल्लू दोनों भोजन लेने चले जाते हैं। वहाँ चीनू भी देख रही थी कि इतनी कोशिश के बावजूद भी पिंजरा नहीं खुला, तो वो रोने लगती है। हाय, अब मैं क्या करूँगी? कहीं मेरी बाकी की ज़िंदगी ऐसे ही कैद में तो नहीं गुजर जाएगी। आज मुझे एहसास हो रहा है कि आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है। <laughs>
अच्छा अच्छा, तुम रोना तो बंद करो ना। अगर ऐसे ही हिम्मत हारोगी तो कैसे चलेगा? हम सब हैं ना तुम्हारे साथ, कोई ना कोई हल निकाल ही लेंगे इस मसले का।
उल्लू और तोता भोजन लेके आ जाते हैं और वो चीनू को खुश करने के लिए गाजर का हलवा भी साथ लाए हैं, ताकि चीनू हलवा खाए और कुछ देर के लिए अपनी परेशानी भूल जाए। फिर सब मिलकर खाना खाते हैं और खाते समय उल्लू को आइडिया आता है।
देखा दोस्तों, मैंने कहा था ना कि खाना ही हर मुश्किल का हल निकालेगा। हा हा हा। चीनू बहन, तुम टेंशन खत्म करो अपनी। मुझे एक आइडिया आया है, तुम देखना ये ज़रूर काम करेगा।
ये कहकर उल्लू जंगल में जाता है और एक छोटा सा चाइनी पत्थर उठा लाता है। फिर वो इस पत्थर को जोर से पिंजरे पे लगे ताले पर मार देता है। उसने इतनी ताकत से मारा कि ताला फौरन ही टूट गया। ताले के खुलते ही चीनू बाहर आ जाती है। अब वो बहुत खुश थी क्योंकि वो आज़ाद हो गई थी। या अल्लाह, तेरा शुक्र है कि मैं इस कैद से आज़ाद हो गई। अब मुझे पता चला कि आज़ाद रहना ही सबसे बड़ा सुकून है इस दुनिया में। शुक्रिया मेरे प्यारे दोस्तों, अगर तुम सब मेरा साथ ना देते तो इंसान तो मुझे कैद में डाल देते हमेशा के लिए।
हाँ चीनू बहन, मैं भी बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए। और पता है दोस्तों, ये सब कैसे मुमकिन हुआ?
कैसे हुआ भला बताओ तो?
वो ऐसे क्योंकि हम सब इकट्ठे रहे और हमने हिम्मत नहीं हारी, क्योंकि हम में से कोई अकेला होता तो वो इस पिंजरे को खोल नहीं सकता था कभी भी।
कौवे भैया बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इत्तेफाक में ही बरकत है और आइंदा के लिए भी ये बात समझ लेनी चाहिए कि कभी भी हमें अलग नहीं होना, हमेशा साथ रहना है, तभी हम हर मुश्किल का मुकाबला कर सकेंगे।
फिर वो सब दोस्त मिलकर फिर से खेलने लगते हैं और गाने गाने लगते हैं, एक दूसरे को पकड़ने लगते हैं। चीनू हवा को ऐसे महसूस कर रही थी जैसे वो पहली बार उड़ना सीख रही थी। आज़ाद होकर उसे बहुत अच्छा लग रहा था। चीनू के साथ ये सब हुआ, इसीलिए उसने पक्षियों को ट्रेनिंग दे, देने का फैसला किया ताकि दोबारा से कोई पक्षी किसी पिंजरे में कैद ना हो पाए। उसने एक छोटा सा ट्रेनिंग सेंटर बना लिया था जहां वो पक्षियों को ट्रेनिंग देती ताकि वो अपनी जान बचा सकें। चीनू चिड़िया बहुत ही मेहनती पक्षी थी। उसने लोगों के घरों में काम कर कर के इतने पैसे जमा कर लिए थे कि वो एक रिक्शा खरीद ले। चीनू को रिक्शा चलाने का बहुत शौक था। उसने हमेशा से यही सोचा था कि वो भी एक दिन रिक्शा चलाएगी और मेहनत से पैसे कमाएगी। फिर एक दिन वो रिक्शा खरीद लेती है और जल्दी ही उसे चलाना भी सीख जाती है।
चीनू, तुम्हें बहुत बहुत मुबारक हो नए रिक्शे की। अच्छा जरा मुझे बाजार तक तो छोड़ दो और ये बताओ कि बाजार तक जाने का कितना लोगी?
आए आए कबूतर भैया, आप पहली दफ़ा मेरे रिक्शे पर बैठ रहे हैं, इसलिए पहली राइड फ्री मिलेगी। लेकिन आपको मुझसे वादा करना होगा कि जब भी कहीं जाना होगा तो आप मेरे रिक्शे पे ही बैठेंगे।
अरे वाह चीनू बहन, तुम तो बड़ी खुले दिल की निकली। मुझे तो लगा था तुम पहली बार खूब मुंह खोल के पैसे मांगोगी। खैर ये तो अच्छी बात है। अब चलो मुझे देर हो रही है।
चीनू कबूतर को बाजार छोड़ती है और कबूतर भी अपनी मर्जी से चीनू को कुछ पैसे दे देता है। चीनू के अच्छे सलूक की वजह से कबूतर बहुत मुतासिर हुआ था और उसने दूसरे पक्षियों को भी चीनू के रिक्शे के बारे में बताया। उसके बताने की देर थी कि चीनू के पास ग्राहकों का रश लग जाता है। इस तरह से चीनू के पास ग्राहकों की कमी नहीं थी। वो अपने काम से बहुत खुश थी। कालू कौवा जो चीनू के रिक्शे को देखकर जल रहा था, उसने सोचा,
अरे ये चीनू की बच्ची तो दिनों में ढेर सारा पैसा कमाने लगी है। मैं भी ऐसा करता हूँ कि कारोबार के लिए रिक्शा ही खरीद लेता हूँ। मुझे तो ज़्यादा अच्छे से रिक्शा चलाना आता है। फिर देखना मैं कैसे चीनू का पत्ता काटूंगा।
कालू कौवा भी रिक्शा खरीद लेता है और अपने रिक्शे को चीनू के रिक्शे के सामने खड़ा कर देता है।
अरे कालू भैया, आपने भी रिक्शा ले लिया। चलें, ये तो बहुत अच्छा हो गया, अब हम दोनों मिलके काम करेंगे। मेरे पास भी ग्राहकों का रश लगा रहता है।
अरे तुम देखना चीनू, मैं तो तुमसे भी आगे निकल जाऊंगा, क्योंकि मैं मर्द हूँ और मर्द तो महिलाओं के मुकाबले में ज़्यादा ताकतवर होते हैं।
अरे भैया, ये क्या बात कर रहे हो आप? हम महिलाएं भी बहुत शक्तिशाली होती हैं। अगर मर्द ताकतवर होते हैं तो महिलाओं में बर्दाश्त करने की ताकत ज़्यादा होती है। हम भी किसी से कम नहीं हैं।
फिर थोड़ी देर बाद अड्डे पे रश बढ़ने लग जाता है और कालू रश देखकर आवाज़ें लगाने लगता है।
कालू रिक्शे वाला, कालू रिक्शे वाला, देवियों सज्जनों, कालू के रिक्शे पे आओ और हवा से बातें करते हुए जाओ। पिंडी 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 वाले, पिंडी पिंडी।
ही सवारियां मिल जाती हैं और वो उनको लेकर रवाना हो जाता है। चीनू ये सब देखती रह गई। वो थोड़ी हैरान भी हुई कि कितनी जल्दी कालू को ग्राहक मिल गए, लेकिन चीनू दिल की बहुत साफ थी, उसको बिल्कुल बुरा नहीं लगा, बल्कि वो कालू के लिए बहुत खुश थी। फिर कुछ दिन ऐसा ही चलता रहा, लेकिन एक बात थी जो कालू और चीनू में फ़र्क करती थी, और वो ये कि चीनू लोगों के दिल में जगह बना लेती और कालू अपना एक पैसा भी नहीं छोड़ता था। जब कालू का काम भी काफ़ी बढ़ गया तो उसने अपने किराए में इजाफा कर दिया और उसके रिक्शे का रेट चीनू से भी ज़्यादा हो गया।
अरे भैया चलो, मुझे ज़रा अस्पताल जाना है, मेरी बहन बहुत बीमार है, बस इसी से मिलने जा रही हूँ अस्पताल। अब तुम मुझे जल्दी से पहुँचा दो।
तोती कालू के रिक्शे पर बैठ गई और कालू उसे लेकर अस्पताल पहुंच गया।
ये लो भैया तुम्हारा किराया।
अबे ये क्या दे रही है?
मैं इतने में नहीं जाता कहीं, मुझे सौ रुपये और दो, वरना मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा।
क्या सौ रुपए? क्यों भैया, क्या हवाई जहाज पर लेकर आए हो क्या? एक तो तुमने रिक्शा इतनी तेज चलाया कि मेरी हड्डी पसली एक कर दी, ऊपर से सौ रुपए और मांग रहे हो। कोई पैसा नहीं दूंगी, तुम्हें जाना है तो चले जाओ।
इतनी सारी बहस के बाद भी कोई फ़ायदा ना हुआ और कालू ने शोर मचाकर तोती से ज़्यादा पैसे ले ही लिए। वहाँ कबूतर भी कालू के रिक्शे पे आ बैठा।
कालू भैया, जरा जल्दी से घर तक तो छोड़ दो मुझे।
ठीक है, छोड़ देता हूँ, मगर दो सौ रुपया लूंगा, इससे एक पैसा कम ना ही होवेगा।
अरे तुम तो बड़े ही बदलिहाज हो, एक हमारी चीनू बहन है जो हमें फ्री में भी ले जाती है। अरे जाओ जाओ, मुझे नहीं जाना तुम्हारे साथ, मैं कोई और रिक्शा ले लूंगा।
बस फिर कालू की इन्हीं हरकतों की वजह से पक्षियों ने उसके रिक्शे पर बैठना ही छोड़ दिया और कालू की आंखों के सामने लोग चीनू के रिक्शे पर बैठ जाते। कालू का काम बहुत कम हो गया था, बस वही लोग उसके रिक्शे पर बैठते जो उसे नहीं जानते थे। फिर एक दिन वो चीनू के पास आया।
ए चीनू की बच्ची, तुम का काला जादू कराई हो हम पे, इसीलिए हमरा धंधा नहीं चल रहा। हमारी बात सुनो तुम, अगर हमका काम बंद होएगा तो तुम्हारी भी दाल नहीं गलने देंगे हम, समझी तुम?
अरे कालू भैया, ऐसा कुछ नहीं है, मैं काले जादू वादू पर विश्वास नहीं करती। मैं आपको बताती हूँ असल वजह क्या है आपके काम बंद होने की। एक तो आपने किराया बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया था और दूसरा आप किसी का लिहाज नहीं करते। देखो भैया, किसी भी धंधे को चलाने के लिए ज़ुबान का मीठा होना बहुत ज़रूरी है, तभी लोग आपकी तरफ आते हैं। और तुम भैया, तुम तो अपना एक पैसा भी नहीं छोड़ते किसी को। अभी भी अपने आप को ठीक कर लो तो लोग फिर से तुम्हारी तरफ आने लगेंगे।
कालू चीनू की बातें सुनकर सोच में पड़ जाता है और उसे एहसास होता है कि वाकई इसे खुद को बदलने की ज़रूरत है। चीनू के अच्छा बोलने और लोगों पर एहसान करने की वजह से ही इसका काम अच्छा चलता रहा और उसने अपने ग्राहकों के दिलों में अपनी जगह बना ली थी।